मत्रदेश के शेडोल में रहने वाली सौप्यर इंजीनियर आर्जू कटारे की यूपी की कानपुर में शादी को महज 17 दिन बाद ही हत्या करती गई और इसके बाद ससुराल वाले हत्या को हाथ साबत करने में लगे रहें जिलोभी हत्यारे पती वापरिजन पर सक्त कारवाही की मांग को लेकर शेडोल शेहर के लोगों ने पेस्वुक बर ट्विटर के साथ सड़क पर उतर कर कैंडल मार्च नेकाला यूपी सरकार के मुख्यमंद्री योगी नाथ से आरजु कटारे को निया दिलाने की मांग को लेकर योगी सरकार के नाम जिले के कलेक्टर वा एसपी को एक ग्यापन सापा के लिए शेहडोल जिले के बहु प्रसिद्ध इटा व्यवस्ताई नीरच कटारे की पुतरी सौफ्टवेर इंजिनियर आरजु का विवाह आठ दिसंबर को कानपुर यूपी निवासी अमंदीप गुपता के साथ हुआ था किन्तु 25 दिसंबर को सुभा 11 बजे ससुराल पक्ष से जानकारी मिली कि आरजु की मौत गीजर की करंट से हो गई है जब शेहडोल से परिजन वहां पहुँचे तो पीम रिपोर्ट में डॉक्टर ने बताया कि आरजु की मौत गला घोटने से हुई है इस घटना को लेकर नगर के लोग दुखी वा आवेश में है आरजु को न्याय तभी मिलेगा जब ससूर आरसी गुपता पती अमंदीब गुपता ननद आरजु गुपता सास पिंकी गुपता वरिशिदार श्वेता कटारे को गिरफतार कर फास्ट्रेक कोर्ट में बामला चला कर सजा दी जाए दहेज लोभी हत्यारे पती वा परिजन परसक्त कारेवाही की मांग को लेकर शहडोल शहर के लोगों ने फेस्बुक वा ट्वीटर के साथ साथ सड़क पर उतर कर केंडल मार्च निकाला यूपी सरकार के मुख्यमंत्री योगी आदितिनात से बड़ी संख्या में नागरिक शामल रहे बतादे की मधिप्रदेश की शहडोल के रहने वाले इटो के कारोबारी नीरज कटारे की इकलौती बेटी थी आरजु कटारे इसकी शादी आठ दिसंबर को केशव नगर के रहने वाले अमंदीप से बड़े ही धुनधाम से की लेंगे लेकिन उन्होंने ये नहीं सोचा था कि शादी के बाद जिस बेटी को ससुराल विदा कर रहे हैं वो मह सत्रा दिन बाद ही बेटी इस दुनिया से विदा हो जाएगी आरजु की मौत की खबर के बाद परिजरों में भारी आकरोश है ट्वीटर फेस्बुक और आन योगी सरकार के नाम जिले की कलेक्टर वैस्पी कुग्या पंसौपा पता नहीं वो क्या कहना चाह रही थी हम तो बिल्कुल परिसान है सब्दे से कि क्या रह गया उसके दिल में राज ऐसा क्या करना कैसे हम आइ अपनी बेटी को ले के आए हमारा तो एक मिनट हम अपनी बिटिया के बिना नहीं रहते थे कैसे हम उसको बिना रहेंगे जिन्दिगी को जा रहेंगे आपने अपने क्या मान चाहते हैं अपने उप्राजियों को कौन है बिल्कुर सामने लाकि कठोर से कठोर डंड दिया जाए और इतनी यातना दी जाएं जिन्दिगी में किसी कैदियों को इतनी यातना नम दी गई हूँ और मैं चाहती हैं जो कि विजी सामने हो मैं अपनी आँखों से देखिए कि मेरी बेटी के साथ जैसे हजार गुना लाग गुना इन लोगों के साथ हूँ मैं बिलकुल निया चाहती ही हूँ यू-पी प्लॉस से मैं तू अंसन करने पे बैठ गई थी कि मैं जै अन्नि-जल-ट्याक के योगी जी से हमको बात करना है मैंने ट्यूटर में डाला है कि हमको नयाय चाहिए, हमको बात कर योगी जी से मिलवाद ओपर, कि सब लोग ने बोले इतना संभाव नहीं है, पर यूपी सरकार में क्या संभाव नहीं है, कि बेटी एक पन्रा दिन के अंदर बेटी मार दी गए, कि ये संभाव नहीं है, कि हम हमको मिलना नहीं दे, अधिकार नहीं है कि हम इमोधी योगी जी से बात कर सके, क्या हमको ऐसी बेटी बेटी मार दुख्याती रोती रह जाएगी जिंदिगी भर, क्या हमको नयाय चाहिए, बस हमको इंसाफ चाहिए. आज हमलों सब लोग अपने सहर की बच्ची को नयाय दिलाने के लिए सब एकत्रित हुए हैं, हर एक समाज के लोग और फुरे सहर की लोग दुखी हैं, जो हमारे बच्ची के साथ 8 दिसंबर को उसकी साधी होती है, और 25 दिसंबर को इतना बड़ा घटना घट जाता है, उस को उसेिस उसके सफराल वालों दौरा मार के बाद इबच्ची को नयाय मिलना चाहिए और इस नयाय के लिए हम लोग को यह कैndल मार्च अगर यूपी तक ले जाना पड़ेगा, हम लोग पैदल यहां से यूपी तक जाएंगे जब तक हमारी बच्ची को नयाय नहीं मिलें झाल झाल